धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। एक टीवी है जिसे हम loksabha tv कह सकते हैं, एक टीवी है जिसे हम राज्यसभा टीवी कह सकते हैं। हालांकि अब इन दोनों को मर्ज कर दिया गया है और इनको संसद टीवी बना दिया गया है। लेकिन जानते हैं जब इन टीवियों की उत्पत्ति हुई थी, जब इनका जन्म हुआ था, तो उसके साथ ये सोच समाज के सामने, देश के सामने रखी गई थी कि आपका जो प्रतिनिधि है जो चुन के राज्यसभा जाता है, लोकसभा जाता है, हालांकि लोकसभा में चुन के जाता है, राज्यसभा में चुन लिया जाता है, पार्टियों के जरिए उसको वहाँ बैठा दिया जाता है। लेकिन फिर भी वो वहाँ क्या बोलता है, चाहे ऊपरी सदन हो चाहे निचला सदन हो, दोनों में बोलता क्या है वो कम से कम देश के सामने आना चाहिए। उसी मकसद के तहत ये दोनों टीवी चैनल शुरू किए गए थे। इसी क्रम में अब बात की जाने लगी है कि सुप्रीम कोर्ट का भी एक टीवी चैनल होना चाहिए, हाई कोर्ट के भी अलग-अलग टीवी चैनल होने चाहिए और कुछ खास मामलों की सुनवाई जो है उसका लाइव टेलीकास्ट होना चाहिए ताकि लोग अपने घरों में बैठ के देख सकें जज क्या बोल रहा भाई, वकील क्या बोल रहा है और किस वकील ने क्या दलील दी इस मामले में। लेकिन जो सोच के साथ संसद के लिए लोकसभा राज्यसभा टीवी शुरू किए गए थे, उनका लग रहा है वो सोच तो पूरी रही नहीं। तो अब ऐसे में जो कोर्ट के लिए टीवी शुरू करने की बात की जा रही है, क्या वो अपनी उस सोच तक मुकम्मल पहुंच पाएगी या वो भी ऐसे ही टाइम टाइम फिस हो जाएगी? क्यों ये सवाल खड़ा हो रहा है, वो थोड़ा सा इस वीडियो को देख लीजिए, फिर कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ।
सर, सदन में पक्ष हो या विपक्ष हो, सबका अधिकार समान होते हैं, बराबर होते हैं। सर, अंदर में एक डिजिटल भेदभाव चलता है, डिजिटल डिस्क्रिमिनेशन। सत्ता पक्ष जो कुछ कहे, जो कुछ करे, सब टीवी में आते हैं। विपक्ष की बात टीवी में नहीं आते, या विपक्ष के ऊपर पाबंदी लगाए जाते हैं। तो ये हमारे सब सदन में जो जो है, सब ये सदन की स्टेक होल्डर है, ये सदन की स्टेक होल्डर है।
क्या
हम जो भी करते हैं पूरा ब्लैकआउट कर देते हैं।
आप आपके नेता बोल रहे हैं तो भी अनुशासन नहीं है क्या आप में?
तो विपक्ष के लिए ब्लैकआउट ये बंद होना चाहिए। ये डिजिटल भेदभाव है, ये नहीं करना चाहिए सर।
यही संस्कार है क्या आपकी पार्टी के? बैठिए।
सर, ये आपको मैं गुजारिश करता हूं कि ये कैमरा, कैमरा सबके ऊपर फोकस करे, कैमरा सब पे फोकस करे।
नहीं, क्या आप माननीय माननीय कांग्रेस दल के नेता, क्या माननीय आप शोर दिखाना चाहते हो देश की जनता को या हंगामा दिखाना चाहते हो, तख्तियां दिखाना चाहते हो,
सर, मीडिया सर, सर, मैं, मैं पूछना चाहता हूं, जो हंगामा
क्या
क्या दिखाना चाहते
करते हैं,
सदन में आप लोग भी थे?
हो?
ये लोग चर्चा करने के लिए तैयार नहीं है, किसी के मुद्दे रुकावट करने का कोशिश करते हैं, शोर शराबा करते हैं, हंगामा करते हैं, वो दिखाना चाहते हैं क्या टीवी में लोगों को, देश के लोगों को क्या दिखाना चाहते हैं?
प्रश्नकाल।
आपने देख लिया होगा, ये नेता प्रतिपक्ष हैं, कांग्रेस के नेता हैं, अधीर रंजन चौधरी हैं। ये मुद्दा उठा रहे हैं कि साहब विपक्ष के नेता जब बोलते हैं, जब अपनी बात रखते हैं, उसको टीवी के जरिए नहीं दिखाया जाता। मैं आपके सामने पहले भी कई बार बता चुका हूं कि loksabha tv में जब विपक्ष के नेता कुछ बोलते हैं वो तो उधर कैमरा जाता ही नहीं है। कैमरा ज़्यादा से ज़्यादा ओम बिरला जो स्पीकर हैं, इसके अलावा या भाजपा के जो नेता, मंत्री, विधायक, सांसद जो भी हैं, उनकी तरफ फोकस रहता है। और ये हाल राज्यसभा में भी है, ये हाल लोकसभा में भी है, और ये राज्यों के अंदर बनी हुई जो विधानसभाएं हैं वहाँ पर भी टीवी का यही हाल है। और ये तमाम जिम्मेदारी दूरदर्शन को दे रखी है। इस पूरे मामले को उठाने पे आपने देखा कि ओम बिरला जो खुद एक स्पीकर हैं, उन्हें निष्पक्ष बात करनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने प्रहलाद पटेल जो संसदीय कार्य मंत्री हैं उनके सुर में सुर मिलाया और कहा कि क्या आपको दिखा दें टीवी पर, तो क्या आप लोग ये हंगामा करते हैं यहाँ पर, किस तरीके से देश को ये तस्वीरें देखनी चाहिए। मुझे लगता है एक बार आप फिर देख लीजिए, फिर कुछ चीज़ें और आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ।
सर, सदन में पक्ष हो या विपक्ष हो, सबका अधिकार समान होते हैं, बराबर होते हैं। सर, अंदर में एक डिजिटल भेदभाव चलता है, डिजिटल डिस्क्रिमिनेशन। सत्ता पक्ष जो कुछ कहे, जो कुछ करे, सब टीवी में आते हैं। विपक्ष की बात टीवी में नहीं आते, या विपक्ष के ऊपर पाबंदी लगाए जाते हैं। तो ये हमारे सब सदन में जो जो है, सब ये सदन की स्टेक होल्डर है, ये सदन की स्टेक होल्डर है।
क्या
हम जो भी करते हैं पूरा ब्लैकआउट कर देते हैं।
आप आपके नेता बोल रहे हैं तो भी अनुशासन नहीं है क्या आप में?
तो विपक्ष के लिए ब्लैकआउट ये बंद होना चाहिए, ये डिजिटल भेदभाव है, ये नहीं करना चाहिए सर।
यही संस्कार है क्या आपकी पार्टी के? बैठिए।
सर, ये आपको मैं गुजारिश करता हूं कि ये कैमरा, कैमरा सबके ऊपर फोकस करे, कैमरा सब पे फोकस करे।
नहीं, क्या आप माननीय माननीय कांग्रेस दल के नेता, क्या माननीय आप शोर दिखाना चाहते हो देश की जनता को, या हंगामा दिखाना चाहते हो, तख्तियां दिखाना चाहते हो,
सर, मीडिया सर, सर मैं मैं पूछना चाहता हूं, जो हंगामा
क्या
क्या दिखाना चाहते
करते हैं
सदन में आप लोग भी थे?
हो?
ये लोग चर्चा करने के लिए तैयार नहीं है, किसी के मुद्दे रुकावट करने का कोशिश करते हैं, शोर शराबा करते हैं, हंगामा करते हैं, वो दिखाना चाहते हैं क्या टीवी में लोगों को, देश के लोगों को क्या दिखाना चाहते हैं?
प्रश्नकाल।
देख लिया आपने, यहां सवाल ये पैदा होता है कि भैया चाहे कोई गलत बोल रहा हो, चाहे कोई सही बोल रहा हो, चाहे कोई अपना विरोध कर रहा हो, चाहे कोई अच्छी बात कर रहा हो, वो क्यों नहीं आनी चाहिए टीवी के सामने में, देश के सामने क्यों नहीं जानी चाहिए? ये कहां का इंसाफ हुआ? हम कह रहे हैं एक पार्लियामेंट में खड़ा होकर एक व्यक्ति भी विरोध कर रहा है तो उसका चेहरा भी देश के सामने जाना चाहिए कि देखिए ये संसद का वक्त बर्बाद कर रहा है, जहां पे लाखों करोड़ों रुपए खर्च करके पूरे संसद को चलाया जाता है और ये आदमी वक्त बर्बाद क्यों नहीं दिखाया जाता? ये एक बड़ा मुद्दा होना चाहिए था, लेकिन जिस तरीके से ओम बिरला और संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने इस पर टीका टिप्पणी की, वो सवालों को जन्म दे रही है। बहुत सारे लोगों से हमने बात करने की कोशिश की, उनका कहना है कि ये गलत परंपरा है और यही परंपरा आज भोंपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकारों में भी दिखाई दे रही है। वो नाम के तौर पर विपक्ष के नेताओं को बुला तो लेते हैं, लेकिन खुद एक एंकर के रूप में बैठे होते हैं जो भाजपा समर्थित है, जो सत्ता समर्थित है। इसके अलावा एक बिठा लेते हैं भाजपा का प्रवक्ता, हो गए दो, तीसरा बैठा लेते हैं आरएसएस का, ये जी आरएसएस विशेषज्ञ हैं, फलाने यूनिवर्सिटी के फलाने प्रोफेसर, उनको बिठा लेते हैं। इसके अलावा कोई हिंदू एक्सपर्ट बिठा लेते हैं, चार हो गए। अब इसके अलावा मान लीजिए विपक्ष का कोई बच भी गया कांग्रेस का, सपा का, बसपा का, टीएमसी का या किसी और पार्टी का, तो उसकी वहाँ पे वक़्त ही क्या बच जाती है, उसका वहाँ पे टाइम ही क्या बच जाता है। चारों मिलके उसको घेर लेते हैं। वैसा ही कुछ संसद में और वैसा ही कुछ न्यूज़ चैनल में जगह नहीं दी जा रही है। लेकिन बड़ी बात यह है कि इस मुद्दे को आखिर ज़मीन पे क्यों नहीं ली जा रही है। विपक्षी पार्टियां सिर्फ एक सवाल उठा के यहाँ पे इसको ख़त्म क्यों कर दिया जा रहा है। होना ही चाहिए था कि जैसे कल पार्लियामेंट में डीजल, पेट्रोल, गैस पर बात करना चाहते थे मल्लिकार्जुन खड़गे राज्यसभा में और बात नहीं करने दी गई, तो उसके बाहर निकल के उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो आज क्या अधीर रंजन चौधरी को इस मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए थी? बताया जाना चाहिए था कि जो loksabha tv है उसने भाजपा के नेताओं को कितनी बार दिखाया, कितने टाइम दिखाया, और इसके अलावा जो विपक्ष के सांसद हैं, नेता हैं, उनको कितनी बार दिखाया, पूरा टाइम के हिसाब से, उनको रिपोर्ट कार्ड के हिसाब से बताना चाहिए था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और उस मुद्दे को पब्लिक के बीच में लेके जाना चाहिए था कि आज इस सत्ता के दौर में जो टीवी किस सोच के साथ लाया गया था, उस टीवी का किस तरीके से बेड़ा गर्क किया जा रहा है। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। छोटी सी कोशिश थी आपको रूबरू कराया। अच्छी बुरी जो भी आपकी राय जरूर दीजिएगा। खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।